साथियों नमस्कार। आज हम आपको बताएंगे libreoffice Calc के विषय में। libreoffice Calc है क्या? जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल होता है, ठीक उसी तरीके से libreoffice में libreoffice Calc एक प्रोग्राम है जिस पे आप data entry से संबंधित कार्यों को कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे libreoffice Calc को ओपन कैसे करें। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बता रखा है कि libreoffice को आप कैसे इंस्टॉल करें अपने कंप्यूटर में और कैसे डाउनलोड करें, इस पे हमने पूरा वीडियो बना रखा है। और मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ libreoffice को कैसे, libreoffice Calc को कैसे ओपन करें। यहाँ पे हमने libreoffice को इंस्टॉल कर रखा है, 6.4 है हमारे सिस्टम में। अब नीचे के आप कोई नया वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं, वर्जन से कोई मीन्स नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे हम आपको बताएंगे libreoffice Calc को कैसे ओपन करें। जब libreoffice में जाते हैं तो यहाँ पे आपको libreoffice Calc मिलता है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो libreoffice Calc इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे आज हम आपको बताएंगे सबसे पहले तो यहाँ पे data entry कैसे की जाती है। अगर आप libreoffice Calc में data entry करना सीखना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊं, बहुत सिंपल सा फंडा है। ठीक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड के जैसा ही libreoffice Calc में भी आप data entry कर सकते हैं। तो आइए हम कुछ data entry यहाँ पे करके आपको दिखाते हैं जिससे आपके डाउट्स क्लियर हो पाए। मान लीजिए कि आप एक स्कूल के लिए data entry कर रहे हैं या आप किसी और भी जगह के लिए जहाँ के लिए भी आप काम कर रहे हो, किसी ऑफिस में आप काम कर रहे हो या कहीं भी आप काम कर रहे हो, वहाँ के लिए आप libreoffice Calc में data entry करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम आपको एक फील्ड तैयार करनी होगी और फील्ड से पहले टाइटल तैयार करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे हम फील्ड के लिए टाइटल तैयार करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया record of student, record of student लिख दिया, ये हो गया टाइटल हमारा। फिर उसके बाद यहाँ पे हम एड्रेस लिख सकते हैं कि कहाँ के लिए हम तैयार कर रहे हैं। तो जैसे हमने लिख दिया यहाँ पे, आप देख लें हमने यहाँ पे एंट्री कर दी। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये एंट्री के बाद अगला काम में यहाँ पे फील्ड तैयार करना होगा। फील्ड तैयार करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे सबसे पहले तो हमें सीरियल नंबर लिखना होगा, फिर टैब की को प्रेस करके अगले सेल पे जा सकते हैं, शिफ्ट टैब को प्रेस करके आप पीछे के सेल पे आ सकते हैं। libreoffice Calc triple C में यूज, ट्रिपल सी में पूछे जाने वाले क्वेश्चन libreoffice से बहुत आते हैं। libreoffice राइटर पे मैंने पूरा का पूरा वीडियो बना रखा है, calc का मैं वीडियो आज बना रहा हूं, इसको आप ध्यानपूर्वक देखें। पूरा calc मैं आपको ए टू जेड सिखाऊंगा, इसको आप बिना स्किप किए एक एक वीडियो को ज़रूर देखें। मैं इसको शॉर्ट में स्टेप बाय स्टेप दूंगा जिससे आपको ये समझना और सीखना आसान हो जाए। सीरियल नंबर के बाद यहाँ पे हम फील्ड बनाते हैं नेम, नेम के बाद फिर हम यहाँ पे फील्ड बनाते हैं फादर नेम, फादर नेम के बाद हम फील्ड बनाते हैं एड्रेस, एड्रेस के बाद हम बना देते हैं आधार, फिर उसके बाद मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर, फिर उसके बाद मोबाइल नंबर के बाद हम यहाँ पे और जो भी फील्ड, फीस वगैरह एक्सेट्रा, आप जो भी फी बना, जो भी फील्ड बनाना चाहे वो आप बना सकते हैं। इसको बनाने के बाद फिर आपको क्या करना है, इंटर की को प्रेस करेंगे, आप यहाँ पे आ जाएंगे। अगर आपको ऊपर वाले सेल में जाना है तो आप शिफ्ट इंटर की को प्रेस करेंगे, आगे जाने के लिए टैब की को प्रेस करेंगे, पीछे आने के लिए शिफ्ट टैब और नीचे जाने के लिए इंटर की को प्रेस करेंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, मान लीजिए ये फील्ड हमने बना ली, अब हमें क्या करना है, इस पे फॉर्मेटिंग करनी है। तो फॉर्मेटिंग के लिए सबसे पहले हमें इसको बीचों बीच लाना है, तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद अगला काम इसको हमें मर्ज एंड सेंटर करना है। तो मर्ज करके, मर्ज करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इसको सेलेक्ट करके हम फॉर्मेट मेनू में चले आएंगे। मर्ज सेल पे आके यहाँ मर्ज एंड सेंटर सेल मिलेगा, इस पे क्लिक कर दें। देन यहाँ पे इस फील्ड को फिर से सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे हम इसको फॉर्मेट में जाके मर्ज एंड सेंटर पे आके मर्ज एंड सेंटर कर दें। इसकी साइज को थोड़ा बढ़ा लेते हैं टेक्स्ट में जाके। फॉन्ट साइज आप देखें यहाँ पे फॉन्ट साइज होगा, जैसे फॉर्मेट पे आते हैं। अच्छा, ये फॉन्ट साइज आप यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं, टूल से मैंने बताया नहीं आपको, ये टूल से भी हो सकता है बहुत ही आसानी के साथ। अगर आप इसकी फॉन्ट साइज को बढ़ाना चाहते हैं तो हमने इसको बोल्ड कर दिया। अगेन हम इसको सेलेक्ट करते हैं एंड सेलेक्ट करके इसको आप यहाँ से अलाइनमेंट सेंटर कर सकते हैं या फॉर्मेट में जाके यहाँ पे टेक्स्ट अलाइनमेंट है सेंटर कर सकते हैं। इसकी साइज को आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप टेक्स्ट में जाके आप यहाँ पे फॉर्मेट में, फॉर्मेट में टेक्स्ट के अंदर बोल्ड इटैलिक देख लें, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइज। अगर साइज नहीं मिल रहा हो तो उसके लिए आपको बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। साइज के लिए एक अलग सा ही ऑप्शन मिल जाएगा आपको। नंबर फॉर्मेट पे भी क्लियर कर देंगे, क्लिक कर देंगे या सेल पे क्लिक कर देंगे तो सेल पे भी आपके सामने एक बॉक्स आ जाएगा जहां से आप इसकी साइज को चेंज कर सकते हैं। तो जब आपने सेल पे क्लिक किया तो आपके सामने सेल का ऐसे बॉक्स आ गया। यहाँ से आप सेल में क्या डिफाइन करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। A to Z maximum setting आप यहाँ से कर सकते हैं। तो हम यहाँ से इसकी साइज़ को चेंज कर लेते हैं और साइज़ को चेंज करने के बाद अगर आप इस कॉलम की साइज़ को एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप क्या करें, यहाँ से आप इस कॉलम को सेलेक्ट कर लें और कॉलम को सेलेक्ट करने के बाद कॉलम हेडिंग पे जाके माउस की लेफ्ट बटन को दो बार क्लिक करें तो ये ऑटो एडजस्ट कर लेगा। इसको आप बड़ा या छोटा करना चाहते हैं तो आपको कॉलम हेडिंग पे जाके इसको बड़ा कर लेना है। इस तरीके से आप एक एक फील्ड को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं एज your wish, आप जैसा चाहे। और फिर उसके बाद इसमें आप डेटा की एंट्री करेंगे। data entry का रूल्स क्या होता है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूं। data entry का रूल ये होता है, जो भी आप एंट्री करेंगे एंट्री फील्ड बाय फील्ड होनी चाहिए। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप एंट्री करें। जैसे यहाँ सीरियल नंबर पे आपने लिखा वन और आपको लिखना है, मान लीजिए हंड्रेड तक तो वन टू को सेलेक्ट करके आप इसको ऐसे ड्रैग करें तो ऑटोमेटिक ये नंबर बनता चला जाएगा। फिर यहाँ पे नेम लिख सकते हैं, मान लीजिए हम यहाँ पे नेम लिख दिए और नेम लिखने के बाद फिर फादर नेम लिख देते हैं, फिर एड्रेस लिख देते हैं। एड्रेस लिखने के बाद फिर हम आधार नंबर लिख देते हैं, जो भी आधार नंबर हो, मैं ऐसे ही कोई नंबर डाल दे रहा हूँ। तो अब फिर उसके बाद मोबाइल नंबर लिख देंगे, जो भी मोबाइल नंबर हो। फिर उसके बाद यहाँ पे फ़ीस लिख देंगे और इस तरीके से फिर आप इंटर करेंगे तो अगला रिकॉर्ड एंट्री होना चालू हो जाएगा। और इसको आप बॉर्डर में भी कर सकते हैं, सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करके आप बॉर्डर में करने के लिए आपको जाना कहाँ पे है, इसको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे आ, सबसे पहले आप सेलेक्ट कर लें और सेलेक्ट करके आप इस चले आए फॉर्मेट फॉर्मेट टूल्स पे। फॉर्मेट टूल में आप देखें तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बॉर्डर। देखिए इसमें कहीं है तो अगर आपको कहीं नहीं मिल रहा है तो ये बॉर्डर कलर है और ये देखिए बॉर्डर लाइन होगा, तो लाइन कैसी चाहते हैं आप। फिर यहाँ पे बॉर्डर कौन सा चाहते हैं, फुल वाला बॉर्डर चाहते हैं तो ये फुल कर दें। अब आपका ये मैटर पूरा बॉर्डर में हो गया। और प्रिंट करना चाहते हैं तो आप फाइल में जाके इसका प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं कि ये मैटर प्रिंट होने पर कैसे छपेगा। तो इस तरीके से छपेगा। दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल पाए। दोस्तों thank you so much video को अंत तक देखने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको libreoffice के और भी ऑप्शन से परिचित करवाएंगे।